लुकार अचिस्सू समाच्चार 12 अध्याई 24 और 25 ट्वल्थ चैप्टर 34 और 35 कोई जहां तुमारा धन है वहां तुमारा मन भी लगा रहेगा तुमारी कमरे बांदी रहे और तुमारे दिये जलते रहे ठीक है तो यूश्व मसी के छेले लोगों के पास उनके आगमन के विशे में बाते कर रहेते कहते हैं जब मैं आऊंगा उस समय में आपको ऐसा चौकस रहना है सावदान रहना है जाकते हुए रहना है उनके लिए बाट जोते रहने वाला होना चाहिए और जागते वे रहना चाहिए तो प्रभु जी कहते है मैं जब आउनगा मैं आप लोगों के लिए सेवकाई करूंगा ऐसा कहते है और ये भी कहते है जिस समय में मैं आने वाला हूँ उसको तुम जानते नहीं है इसलिए हमेशा तुम तयार रहना है तो समय हम नहीं जानते हैं लेकिन हम जानते है इशु जी का आगमन ज़रूर होने वाला है उसके लिए प्रभु जी हमें चेतावनी देते हैं हमें सिकाते हैं हमारा अत्मिक जीवन के विश्य में हम कैसे साबदान रहना चाहिए जाकतो वे रहना है और अमारा दिये जलता रहना है तो परमिशर अमारा मन के अंदर अत्मा के अंदर दिया को जलाता है वो ही उसको अंदेरा को उजियाला बनाने के लिए अमारा अंदर वो अपना जोती को चमकाता है योवना एक नव में पढ़ते हैं दुनिया में आये हुए एक एक इनसान को प्रकाशित करने वाले जीवन के जोती ईशु मसी है योवना आठ बारा में एक बहिन के बात हो रही थी वहां पर जब लोगों ने उसको दंड देना चाहता था इशु मसी ने उसको माफ कर दिया और उसने योवना आठ बारा में कहते थे जगत की जोती मैं हूँ जो मेरे पीछे हो लेगा अंदरगार में नहीं चलेगा जीवन क जोती पाएगा तो मेरे बाई बेहन हम लोग इशु के पीछे चलने वाले है इशु मसी को विश्वास किये है इसलिए तो मंडली में आए हैं तो हमारा अंदर परमेशर ज़रूर अपना जीवन की जोती को दिया को दीपक को जलाया है उसको चला रहा है और आज हमारा जिम हमेदारी है उस दिया कभी बुजना नहीं है कभी भी दुनिया की बातों में पढ़कर बंद नहीं होना है तो ये दीपक है परमेशर का जीवन के द्वारा परमेशर का जो अनुगर के द्वारा अमारा अंदर वो दीपक उसने एक दीपक नहीं है काफी सारे है जिसके बार अंदर जलाया है, प्रेम का जोती को जलाया है, वो जलते रहना चाहिए, कभी भी वो बंद नहीं होना चाहिए, तो बजन सिंगी दाठरा में दावद कहता था, तू मेरे दीपक को तू ही जलाता है, तू मेरे अंदेर को दिन में बदल देता है, बजन सिंगी दाठरा का 28, 28, बजन सिंगित आठारा 28 तू ही है मेरे दीपक को जलाता है मेरा परमेशर यहोवा मेरे अंदियारा को उजियाला कर देता है देखे परमेशर की उजियाला जो है एक आश्चा का उजियाला है प्रेम का उजियाला है सामर्त की उजियाला है चंगाई की हुजी अला है हमारा जीवन में उसने उस जोती को चमकाया है तो कभी-कभी इनसान के दिल में नफरत आ जाते है इस दिया बुजने जैसे होने लगता है ये कि ओवनना दो में ये होना लिक रहे है जो अपने बाई को नफरत कते है अंदेरा में रहता है अंदेरा में जाते रहता है और लिक रहे हैं अंदेरा ने उसके आँखों को बंद कर दिया है इसलिए वो ठोकर काता है वो नहीं जानता है वो कहां जा रहा है तो एक अंदेरा जो है अमारा जीवन को दिया को बंद करके रखता है वो नफरत है दूसरा है चिंता की आत्मा है जब इंसान के मन में बस जाते हैं चिंता के कारण भी अमारा दीपक बराबर नहीं जल पाते हैं लोका बारा में पड़ेते वहीं पर इस वचन कहने से पहले इश्वमसी चिंता के बारे में काफी सारे वचनों को बता रहे थे और कहते हैं इनसान अपने क्या काएं, क्या पीएं, क्या पैने, ऐसा चिंता करते हैं, अविश्वासी लोग, लेगिन तुम लोग ऐसा चिंता ना करो, तेरे लिए स्वर्गरा जेक है, और तुमारा मन को लगाना है, क्योंकि जहां तेरा मन होगी, वहां तेरा दन होगी, वह पर जाके इंसान रखने लगेगा तो जहां पर धन रख दिया वहीं पर इसके आंके लगा रहता है इसलिए इस ने कहा तेरे आंक एकदम निर्मल दिपक के समान अमेशा जोती के समान चमकते रहे लुका 11 अधिया में वचन पढ़ेंगे 34, 35, 36 में 34, 35, 36 में पढ़िए लुका 11, 34, 35, 36 तेरे शरीर का दिया तेरे आख है इसलिए जब तेरी आख भी निर्मल तो तेरा सारा शरीर भी उज्याला है परन्तु जब वो बुरी है तो तेरा सरीर भी अंदेरा है इसलिए चौकास रहना कि जो उज्याला तुम में है वो अंदेरा न हो जाए इसलिए यदि तेरा शरीर सारा शरीर उज्याला हो और उसका कोई भाग अंदेरा न रहे तो सब का सब ऐसा उज्याला होगा जैसे उस समय होता है जब दिया अपनी चमक से तुझे उज्याला देता है प्रकाशित वाके तीन में लवदे के कलिसया के बारे में नीश मजी बताते थे तुम तो सोच रहे हो तेरा आंक दिख रहा है लेकिन तेरे आंक दिखता नहीं है इसलिए मेरे से तुम चस्मा ले लो ताकि तुम बराबर देख सकोगे तो काफी लोगों के लिए आंक में बराबर नहीं दिखता है मैं आत्मा की आंके मन की आंके बात कर रहा हूँ जो शरीर एक आंक बराबर होने से ही शरीर कहीं जगे में जा पाते हैं कुछ काम कर पाते हैं वैसे मन की आंक भी परमिश्यराज निर्मल एकदम शुद करना चा देखे काते हैं तेरा आंक अगर दिपक के समान बराबर जलते रहेगा पूरा शरीर भी एक दिपक के समान चमकते रहेगा। जगड़ा में जाके मन अंदेरा में चला जाता है। तो परमिशर का दिपक है आंक है उस जहां पर बराबर देखता है शरीर पूर एक दिपक जैसे बन जाता है। इसका मतलब क्या है उसमें पाप बगर शरीर रहेगा और बीमारी बगर रहेगा। ऐसे शरीर हम लोग सब लोग चाते हैं लेकिन इशुमसी यहां पर हमें लुका 11 में उसका वच्चन से आमें सिखाता है। तैरे आउखों को तुम बराबर रखोगे, सही जगे को जाने दोगे, सही चीजों को देखने लगोगे, सही चीजों को जानने लगोगे, आप वच्चन के और मन लगाओगे, पूरा शरीर बली चंगाई से रहेगा, पाप प्रवेश होने के लिए उसका मौका नहीं मेरे आंकों को मैं आपके आउर लगाऊंगा प्रभुजी आपके आउर से मुझे सहायता मिलेगा आइसा हम बजन संगिदा में पड़ते हैं तो दुनियादारी में इदर उदर हम अपने आंकें लगाते हैं आम बात में ठोकर काते हैं पहले पाप इंसान की आंकों की अभिलाश की कारण पाप इंसान के जीवन में प्रवेश हुआ था तो आज भी बार बार कट कट आता है आंकों की द्वारा भी मन के आंकों की द्वारा कान के द्वारा शैतान इंसान के जीवन में कच्रा डालने के लिए कोशिस करते रहता है काफी सारे चिंता को डालेगा कोई पैपर में न्यूस पढ़ोगे वहां पर बीमारी फैल रहा है यहां पर पढ़ रहा है सुनोगे देखोगे और सोचोगे फिर आपके अंदर शैतान अपना काम करने लग जाता है तो हमारा आंकों को हम पर्वत के और मतलब परमिश्र के और लगाना है जहां से हमारा बरोसा है हमारा साहता है बाकी हम दुसरे जो मैं यह हूँ मेरे लिए यह नहीं है वो नहीं है आइसा हम अपने और से नहीं सोचे परमिश्र की वच्चन के और सार हम देखने लगेंगे स्वर्गी के और देखेंगे वहां से मदद मिलेगा वहीं हमारा कजना है वहीं हमारा रांक है वहीं हमारा दन है वहीं हमारा तन भी है पहित्र आत्मा अमारा दीपक को हमेशा जलाते रहेगा लेविक का किताब वे चौवीस सद्याय में हम लोग वच्चन इस तरह से पढ़ रहे हैं दो से चार तक हम पढ़ सकते हैं पढ़ना लेवी का किताब चौबिस दो से चार फिर यहोवा ने मुसा से कहा दो से चार इस्राइलियों को यह आग्या दे की मेरे पास उज्याला देने के लिए कुट के निकाला हुआ जेतुन का निर्मल तेल ले आना की धीपक नित्य जलता रहे हारुन उसको में मिलाप वाले तंबू में साची पत्र के बीच वाले पर्दे से बाहर यहोवा के सामने नित्य सांजी से बोर तक सजा कर रखे यह तुमारी पीडी पीडी के लिए सदा की विदी तहरे तो पर्मिशर की समुग में एक दीपक हमेशा चालो रहेगा उसके लिए काते हैं एक निर्मल कूट के निकाला हुए जायतुन का तेल लोग लेकर आएंगे उसके द्वार वो दीपक जलता रहेगा प्रकाशित्वा के चार का पांच में भी पर्मिशर की समुग में स्वर्गराज में हम देख रहे हैं कैसे दीपक वहां से हमेशा जलते रहता है प्रकाशित्वा के चार का पांच पढ़ना बेटा चार का पांच उस सियासन में से बिजलिया और गर्जन निकलते हैं और सियासन के सामने आग के साथ दीपक जल रहे हैं वे परमेश्वर की साथ आत्माएं हैं देखें वहाँ पर दीपक जल रहा है स्वर्ग राजे का भी एक चित्र वहाँ पर दिया जा रहा है और मुसा का मिलाब वाले तंबु का भी चित्र दिया जा रहा है पवित्र आत्मा वहाँ पर जोती माय आत्मा साथ आत्मा मतलब पूरा बरपूरी का आत्मा साथ दीपक मतल पूरा लाइट है, पूरा उजिहाला है, वो इसी मिलापाले तंबू में भी है, वो इसी हाँ पर भी कलिस्या में भी है, परमिशर की आत्मा की द्वारा अमारे गिर्दे में परमिशर अपना दीपक को जलाते रहना चाते हैं, तो इसको बुजाने के लिए शैतान जितना भी पानी डालते रहेगा, निराश डालेगा, उदास डालेगा, शरीर में बीमारी लाने कोशिस करेगा, दूसरा लोगों की कोई शब्दों से पानी डालकर उस बुजाने के लिए, लेकिन पवितरा आत्मा तेल देते देते, और हमें जलते रहने के लिए हमके मदद करते रहता है, वहां पढ़ेते लेवी 24 में की सांज से बोर तक, मतलब सुबह जब तक सुरज नहीं होगे, तब तक वो जलता रहेगा, वही से ही, जब तक इश्मसी दुनिया में नहीं आएंगे, तब तक कलिस्या जोती चमकते रहेग परमिशर का प्रेम के लिए, सामर्त के लिए, उसके अद्बुत काम के लिए एक गवाई बन कर परमिशर के जोती को हम चमकते रहना है, आईशाय का साथ में परमिशर के वचन कहता है, उठो और प्रकाश्मान हो जाओ, तेरा उज्याला आ गया है, एक से तीन तक वचन आईशाया साथ सिक्स्टी, वण तो त्री, उठ प्रकाश्मान हो, क्योंकि तेरा प्रकाश आ गया है, और यवा का तेज तेरे उपर उदै हुआ है, देख, पृत्वी पर तो अंद्यारा और राज्य राज्य के लोगों पर गोर अंद्यारा छाया हुआ है, परम्तु तेर अरोहन के प्राप्त की और आएंगे का जोती को ओ लोग महसुस कर पाएंगे इसलिए ईशुजी कलिसया से बोल रहे हैं तुम लोग जोती हो अगर तुम बुझ जाओगे तुम अंदेरा हो जाओगे फिर अंदेरा का क्या हल होगा तुम तो उजियाला देने वाले तुम सावदान रहो तुम तुम दुनिया के जोती हो फिलिपियों का दो अधियाय में चौदा से सोला तक वच्चन में पढ़ रहे है पढ़ना चौदा से सोला फिलिपियों का दो सब काम बिना खुड़कुडाय और बिना विवात के किया करो ताकि तुम निर्दोष और बोले होकर टेड़े और हटीले लोगों के बीच परबेश्वर के निश्कलंग संतान बने रहो जिनके बीच में तुम जीवन का वच्चन लिये हुए जगत में जलते दीपकों के समान दिखाई देता हूँ कि मसी के दिन मुझे गमन करने का कारण हो कि न मेरा दोड़ना और न मेरा परिश्वर करना वियर्थ हुआ यहां लिक रहे हैं जीवन के वच्चन को लेते हुए जलते हुए दीपकों के समान इस दुनिया में परमिशर में रखा है यहां लिक रहे हैं अगर आप कुट गुड़ाएंगे परियाद करते रहेंगे अरे मेरा आजबन ठीक नहीं है अरे यह चार्ची ठीक नहीं है यह आत्मी ठीक नहीं है मेरा यह नवकरी ठीक नहीं है ये ठीक नहीं है वो ठीक नहीं ऐसा कंप्रेंट करते रहेंगे हमारा दीपक भुजने जैसे होने लगता है लेकिन यहां कहा है हम अपना जीवन के बचन लिए हुए है दीपक के समान परमिशर हमें रखे है हमारा अंदर से दन्यवाद आएंगे हमारा अंदर से प्रेम के शब्द आएंगे हमारा अंदर से विश्वास की शब्द आएंगे हम परमिशर की जोती के समान चमकेंगे क्योंकि पूरा पीडी जो है आसपास की लोग है टेड़े है अठिले है वो लग अंदेरे में है उनके पस कोई आशा नहीं है उनका भीच में एक मात राशा है, कलिस्या की लोग है, विश्वासी जन है जिनोंने परमेशर की आतमा को पाए है, जिनोंने परमेशर की वचन को पाए है तो एक दीपक क्या दिखाता है? इनसान के जीवन का जगरूत है, अलेट है, उसको बताता है रात हो जाते हैं हम लाइट बंद़ कर देंगे और अपना कपड़ा चेंज कर देंगे आराम की कपड़ा मतलए नइट के कपड़ा पायं कर सो जाएंगे तो Шारीरिक तौर से हम करते हैं लेगिन आतमी Budget से हमारे लाइट काभी बंद नहीं हो पाएगा हमारा कमर का सकर बांदे रहना है कभी भी आत्मीक मनिशे के लिए नाइट ड्रस नहीं है आत्मीक मनिशे के लिए नाइट लाम्प हमेशा सारे चालू रखर के जागे वे रहना पड़ेगा कभी-कभी हम लोग जहाज में काम करते थे उस समय में हमारा 24 का लाग डूटी मतलब 12 गंड़ा डूटी है लेगिन रात में भी कभी-कभी हमारे लिए कुछ जरुत पड़ेगा हमको बागना पड़ता था तो हम लोग जानते हैं अगर रात में कुछ प्रब्लम आने वाला है हम लोग क्या करेंगे जो कपड़ा था डूटी ड्रस वही पायन के सो जाएंगे लाइट भी बान रखेंगे तोड़ा बहुत सो जाएंगे फोन आएगा फटक से बागने लग जाएंगे लेगिन देखे क्या करेंगे दुनिया में ऐसे लोगों को दबा के काम लेते है शरीर के लिए आराम तो देना चाहिए लेगिन आत्मा के लिए अत्मिक मुनिश्य कभी भी लाइट बंद ना करें कभी भी नाई ड्रस ना पाने हो गया 40 साल हो गया 30 साल हो गया बस काफी करके अपना अत्यार को नीचे कभी भी अम नहीं रख पाएंगे एक बाई अपना बेटी को शादी कर दिया था फिर बाव मुंबई से सारी चन्ने से मुंबई अपना बेटी को लेके आ रहा था अप लोग माले में साउत में ज्यादा शादी में काभी सारे गहन अगरपतों अंदर में पेटी में रखा हुआ था वो पापा जो है बेटी सो रहते दामाद भी सो रहते पापा दियान से उस पेटी को दियान से देखते रहता था तो बेटी और दामाद सोचा कि चल पापा देख रहे है कोई चिंता नहीं, वो लोग आराम से सो गया है, तो स्लिपर कोच में था, नीचे रखा हुआ था पेटी में, और ये बार-बार उसको देखते हुए चोर भी देख लिया है, और एक स्टेशन में बीच में, रात में कभी-कभी रुकता है न, एक स्टेशन में गारी रुका थ बैचारा इतना जागे हुए थे, इतना जबर्दस नींद लग रहा है, बोलते हैं, जबकी लग रहा है से, और ये एक स्टेशन बर के लिए सो गया है, वो पेटी चला गया, ये एक मिनिट गाड़ी रुका, चोर ले लिया, उतर गया, कोला तो देखा पेटी, आए नहीं, गाड़ी भी निकल गए है, क्या करेंगे, एक कहानी है, आपको एक बात को सिखाता है, आप बोलेंगे, इतना जागरुत रहा था मैंने, इतनी साल मैं प्रातना किया था, इतने साल मैं पवितर जीवन बिताया है, अभी तोड़ा कचरा में तोड़ा मजे ले लेता हूँ, पिर उस में से बीमारियां शरीर में, आत्मा में, मन में शैतान डाल देता है। इतना देर आपने रुका है और तोड़ा देर रुक जाये, बहुर आने वाले हैं, मतले विश्मसी आने वाले हैं, जब वो आ जाएंगे, अम लोगों को लेके चले जाएंगे। तो दुनिया की बातों से हमारा आंके बंद नहों जाएं। लुका 21-36 में हीशु जी हमारा प्रातना की दीपक के बारे में बताते हैं। लुका 21-36 हमेशा जागते रहो प्रातना करो प्रातना की दीपक जलते रहने दो। एक पाप स्टार है विदेशी का कहानी है वो उसके माबाप सब प्रभु के बच्चे लोग थे लेकिन वो दुनियादार में गलत रास्ता में जा रहे थे क्योंकि पाप स्टार होते न जो गायक लोग है उनके बहुत पैसा भी मिलता है वो लेडी है पापों की किचड में जी उसका जीवन में ऐसे कोई परिस्ते दिया गए है उसके मोत में चला गए मतलब मर्ते मर्ते उसके शरीर से आत्मा निकल गए और जब इशुमसी को मिलने गए वहां परिशुमसी उसको स्वर्ग और नरग दोनों को उसके सामने दिखाई दिया परमिश नहीं कहा देखो आपकी प्रातना की जीवन को वो कहते थे जब भी ये लोग प्रातना करते हैं मेरे दिल को वो लोग कुश करते हैं देखे ये लोग की प्रातना के कारण आज मैं तुमें वापस दुनिया में बेज रहा हूँ नहीं तो आज मुझे आपको नरग में डालना काम था लेगिन आगे का तुम मेरे बातों को मान कर प्रभु के अच्छे बच्चे बन कर मेरे लिए जोती चमकना है दुनिया के अंदर हमें जाके तुम डुबना नहीं है तो बात में आये है अपने शरीर में वो गवाई भी अब यूट्यूब में उसके गवाई देख सकते हैं इंगलिश में है तो देखे ऐसे लोग है परमिशर का प्रेम से बच गए हैं माबाप की प्रातना के कारण बले वो बेटा पाप में चला गए बेटी पाप में चला प्रमेशर प्रातना को जवाब देने वाला है तो यहां इश्यू जी ने कहा लुका ईक्विस में सबकान तो होने वाला है अक्री समय आ गय है इसले तुम लोग अमेशा जाकते रहो प्रातना करते रहो कभी भी आपका मन दुनिया में जाकर फस्सना नहीं है आपके बच्चे लोग जाके फसना नहीं है आपके कलिसिया वाले जाके फसना नहीं है प्रातना करते रहो, जाकते रहो एक बार भी जब की मारा शैतान मौका रून रहा है हमारा फाइदा उटने के लिए इसलिए सावदान हमेरा ना है नीति वचन बीस साथाविस में लिखा है पढ़िये नीति वचन बीस मनुष्य के आत्मा परमेशर का दीपक है और चीज़ को जहंचता है आपके अंदर आत्मा में प्रभव अपने पवितर आत्मा को देकर आपका दीपक को अमेशा जलते रहने के लिए चाते हैं विस का इसाथाविस नीति वचन मनुष्य की आत्मा यहोवा का दीपक है वो मन की सब बातों की खोज करता है खोज करता है देखे पवितर आत्मा अमारा आत्मा को प्रकाशित करेगा पवितर वच्शन हमारा मन को प्रकशित करेगा तब ही हम चीजों को साई डंस हम देख पाते हैं नई तो चोटा बातों में चिंता में पढ़ा रहकर में चीज को जाते हैं चोटा बच्चा लोग ऐसे करेंगे यह पेंड नहीं मिला वो नहीं मिला करके चिलाएंगे उनका माबाप के में प्रावलम क्या है उसका पता नहीं है उनके ज्ञान नहीं है लेगिन परमिशर में ज्ञान देते हैं वचन के द्वारा अत्मा के द्वारा कलिसिया में युश्व मसी के ज्ञान पाए है हमारा आँकों को प्रभु कोला है जोती मिला है इसक जो लोग जानते हैं, मुझे दिखने रहें, उनको मैं ज़रूर रोशनी दूँगा, उनको ग्यान सिकाओंगा, बोले लोगों को ग्यान सिकाता है, परमेशर के वचन, अंग्यानी लोग जो इग्नरंट है, चोटे लोग है, नमरदा से जाएंगे, प्रभू उनको ग्यान सिकाएंगे, जो लोग अपना आपको ओश्यार समझेंगे, मुझे सब आता है बोलेंगे, उनको ग्यान मिल नहीं पाता है, इवन चोटे बच्चे बोलना भी नहीं आते है, अमारा गायल किया, गाना को लेके वो लोग सुनते है, देखो परमेशर उनको भी ग्यान सिकाते हैं, कईसे उसमें उनको इंटरस्ट आ गया है, चोटा जोयल भी ऐसा सा दिकाता था, गायल किया गया, वैसे अभी भी बच्चे लोग भी वोई गा जाना क्यों परमेशर कुला दिल रहेगा, चोटा बच्चों को भी प्रभ ग्यान सिकाएगा, तो अम लग बजन सिंगीदा मुनीस में अभी पढ़ेंगे ने, लिख रहा है, बोले लोगों को परमेशर के बच्चन ग्यान सिकाता है, जो अंधेर में है, उनको जीवन में ज को तिल नाता है आंकों में, बोलं को ज्ञान सिकाता है, दिल में आनन्द लाता है बोलन को ग्यान सिखाता है दिल में आनंद लाता है मध से भी हो मधुर है अंध कोश से भी बढ़ कर मीटा है सोने से शुद सोने से बढ़ कर अनमूल है सोने से शुद्य सोने से बढ़कर अनमूल है सोना वाला पेटी को बराबर चैन लगा के लाग मार के रखना शैतान चुरा के न ले जाएं सोने से भी आंकान में गर सोने से भी बहुत सुन्दर है बहुत शुद्य सोने से भी बढ़कर अनमूल है इस वच्षन, इस आत्मा, इस ज्ञान आपके अंदर से कभी भी हटाना नहीं है, दुनिया की बातों कोई भी हो, उसके कारण आपका लाइट कभी भी सुचाफ नहीं है, शैतान सुचाफ कर देगा तो भी, टक, क्या करेंगे, टक कर देंगे, सुचान तुरंदान कर देना च कभी आपरेशन तेयाटर में देखेंगे, पूरा लाइट लगा हुआ है, और वहां पर अगर कुछ पावर और चला गया, टक, तुरंद क्या होगी, जन्रेटर होगी, इन्वर्टर होगी, वो बंद नहीं हो सकते, एक मिनिट के लिए भी, हमेशा लाइट शालू रहना है, तो वैसे आत्मिक जीवन में हम कास काम में लगे हुए हैं, आलतो फालतो बातों में नहीं है, लोगों को बच्छाने का काम हम कर रहे हैं, परिवारों को जोडने का काम, तोडने वाला काम नहीं है, जोडने वाला काम है, लोगों को तसली देने वाला काम दे रहे हैं, डाक अब उसको असिस्टन कर रहे हैं लेकिन अमारा काम भी बहुत जरूरत काम है तो इसलिए हमारा खमर बांदे हुए रहें मतलब हमेशा ड्यूटी ड्रेस में रहें हमेशा अमारा लाइट सुचान रहें इमर्जनसी बैटरी भी इन्वर्टर हो जनरेटर हो सब तयार रहें कभ पवित्र रहे ताकि शरीर पवित्र और बली चंगाई से आकरी तक रह सकेगा और येम परातना करेंगे नमारा पिता परमिशर का फ्रेम पुतरिश्य मसी कानुग रहे पवित्रात्मा का संगति हम सबके साथ हमेशा बना रहें आमें